कि इंडी एलाइंस जीत करते हैं तो उनका प्रत्यासी कौन प्रधानमंत्री कौन बनेगा कोई नाम है राहुल बाबा बन सकते हैं क्या अरे क्यूं हस रहे हैं वाई तो कह दिया बारी बारी पांच साल एक एक जना बनेगा मगर एक कल्पना कर दो कि इंडी एलाइंस जीत करते हैं तो उनका प्रत्यासी कौन प्रधानमंत्री कौन बनेगा कोई नाम है अरे ऐसे नहीं चलो मैं एक एक करकर पूठता हूं सरत पवार बन सकते हैं क्या अरे जोड़ से वह बन सकते हैं ममताब एनरजी अखिले से आदाव स्तालिन उद्धो ठाकरे लालू जी अब हसना मत हो ही हुआ हो जड़ा भी मत हसना लालू बाबा बन सकते हैं क्या अरे क्यूं हस रहे हो भाई भाईयो बेनो इनके पास कोई प्रत्यासी नहीं है जब पत्रकारों ने उनको पूचा कि भाईया आप प्रदान मंत्री किसको बनाओगे तो नाम तो किसका कहे है ही नहीं तो कह दिया बारी बारी पांच साल एक एक जना बनेगा बुर्मिली ऐसे देश चल सकता है क्या जोर से बोलो चल सकता है और बारी बारी प्रदान मंत्री बनाने कि ये राहूल की जो फॉर्मिला है मैं राहूल बाबु को बाबा को पूचने आया हूँ राहूल बाबा ये बारी बारी प्रदान मंत्री की बात कर रहे हो मुझे बटाओ पाकिस्तान को मुह तोड़ जवाब कोई दे सकता है क्या जोर चे बोलो दे सकता है कौन दे सकता है कोरोना जैसी आफ़त को देश में आये तो कौन पुचा सकता है चंद्रयान चंद्रमा तक कौन पुचा सकता है जी ट्वेंटी कौन कर सकता है अतंकवाद कौन समाप्ट कर सकता है नकसलवाद कौन समाप्ट कर सकता है साथ करोड गरीबों का भला कौन कर सकता है ये यूवाओ के लिए स्टार्ट अप की भोच कौन खड़ी कर सकता है और भाईयो बेनों सिर्फ कांगडा में नए मैं देश बर में जहां भी जाता हूँ पूरे देश में मोदी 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 के नारे भाईयो बेनों ये मोदी मोदी का जो नारा है पूरे देश में लग रहा है वो विक्सित भारत का नारा है वो आत्म निर्पर भारत का नारा है और 130 करोड की चंता का उम्मीद का नारा नरेंद्र मोदी बन कर रहे चुके प्रेश प्रेश बन के रहे हैँ